अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है double fertilization, दोहरा अमल बारावरी। तो चलिए शुरू करते हैं हम class 12 का चैप्टर नंबर 1 का टॉपिक, अगला टॉपिक जिसे कहते हैं double fertilization, urdu में दोहरा अमल बारावरी। तारीफ़ के ज़रिए हम इसे समझते हैं। तारीफ़ है स्टूडेंट्स, पहले हमको ये समझना ज़रूरी है कि ये बारावरी या fertilization का अमल क्या है। तो बारावरी और यहाँ पर हमको समझना है दोहरा बारावरी। तो पहले हम सिंगल अमल या सादा अमल बारावरी क्या है पहले इससे समझने की कोशिश करते हैं। तो इसकी तारीफ़ है, जिसे इंग्लिश में fertilization कहा गया, कि नर और मादा ज़वाजों के मिलाप को बारावरी कहते हैं। आपको याद होगा कि हमने फूल के दो जिनसी फूल के जो हिस्से पढ़े हैं उसके अंदर नर तौलीदी उज़ू नरकोट और मादा तौलीदी उज़ू मादा कोट, ये दोनों मौजूद होते हैं और इनके ज़रिए तैयार होते हैं नर और मादा ज़वाजे। इन दोनों ज़वाजों को आपस में मिलना या इनका आपस में जुड़ना, ये अमल अमल बारावरी या फिर fertilization कहलाता है। तो आपके समझ में आ गया होगा कि fertilization क्या है या अमल बारावरी क्या है। उसके आगे समझते हैं कि फिर दोहरा अमल बारावरी किसे कहेंगे। तो उसकी तारीफ है, एक ही जनीन थैली में दो अलग-अलग मुकामात पर होने वाली बारावरी को दोहरा अमल बारावरी कहते हैं। तारीफ है एक ही जनीन थैली में, जनीन थैली जिसको इंग्लिश में कहा जाता है एम्ब्रियो सैक। आपको हमारा एक पिछला वीडियो लेक्चर याद होगा जिसके अंदर हमने डिस्कस करे थे स्ट्रक्चर ऑफ एनाट्रोपस ओव्यूल, असास मुखी बैजक की साख्त। हमने उसमें पढ़े थे जनीन थैली की डिटेल जिसको इंग्लिश में एम्ब्रियो सैक कहा जाता है। तो एक ही जनीन थैली में दो अलग-अलग मुकामात पर होने वाली बारावरी, इसका मतलब यह है कि एक जनीन थैली के अंदर दो मुख्तलिफ अलग-अलग मुकामात पर दो मरतबा fertilization का अमल या नर ज़वाजों का और मादा ज़वाजों का मिलने का अमल होगा, इसे दोहरा अमल बारावरी कहते हैं।
दोहरा अमल बारावरी भी आपके समझ में आ गया, दूसरी तारीफ। चलिए इसके आगे और समझते हैं कि दोहरा अमल बारावरी बंद बीजा नबातात में होने वाला एक मजमूई अमल है। स्टूडेंट्स, आप ये बात जहन नशीन कर लीजिए कि दोहरा अमल बारावरी ये बंद बीजा नबातात की खसूसियात है। बंद बीजा नबातात, बंद बीजा नबातात कहा जाता है फूलदार पौधों को, ऐसे पौधे जिनमें फूल बीज वगैरह तैयार होते हैं और इनमें ये एक मजमूई अमल कहलाता है। मजमूई अमल मतलब इसमें अलग-अलग मरहले होते हैं, एक के बाद एक मुख्तलिफ मरहले होते हैं, इसलिए इसे मजमूई अमल कहा जाता है। इसकी दरियाफ्त नॉस्टिन नामी साइंसदान ने लीलियम एंड फ्रिटिलेरिया नामी पौधों में की। स्टूडेंट्स, इसकी जो दरियाफ्त हुई थी ये नॉस्टिन नामी साइंसदान ने की थी और ख़ास तौर से ये लीलियस जो पौधे होते हैं या लीली, लीलिएसी फैमिली से जो ताल्लुक़ रखते हैं उनके लीलियम एंड फ्रिटिलारिया नामी पौधों में इसकी पहली मर्तबा दरियाफ्त की गई थी। अब हमको समझना है इसकी वजाहत कि ये double fertilization कैसे होता है। तो double fertilization हमको समझने के लिए थोड़ा सा हमको रिवाइज करना पड़ेगा कि जो ज़ेरे या पॉलन ग्रेन जो होते हैं ये अमल ज़ेरगी के ज़रिए, अमल ज़ेरगी के ज़रिए ये पहुंचते हैं कलगी की सतह पर। कलगी की सतह पर पहुंचने के बाद में ये ज़ेरे सतह से एक किस्म का महलूल जज्ब करते हैं। देखिए यहाँ पर इस पॉइंट में लिखा है कि ज़ेरे कलगी की सतह पर पहुंचकर महलूल जज्ब करते हैं, नतीजे में ज़ेरा नली तैयार होती है। अब ये अमल कैसे होता होगा तो आपको पता है कि ज़ेरे या पॉलन ग्रेन कलगी की सतह पर पहुंच जाते हैं ज़ेरगी के अमल से, पॉलिनेशन के अमल से, और यहाँ पर पहुंचने के बाद इस कलगी की सतह में एक मखसूस किस्म का महलूल या शुगरी सॉल्यूशन तैयार होता है। ये सॉल्यूशन या ये महलूल इन ज़ेरों के ज़रिए जज्ब किया जाता है। जज्ब करने के बाद इन ज़ेरों के जो अंदरूनी खलिया माया है उसके हजम में इजाफा होता है और एक प्रेशर तैयार होता है। इस हजम में इजाफे की वजह से जो अंदरूनी दीवार है इंटाइन, ये इंटाइन तौलीदी सुराख के ज़रिए बाहर निकलना शुरू हो जाती है। तो ये जो इंटाइन तौलीदी सुराख के ज़रिए बाहर निकलती है इसी को कहा जाता है ज़ेरा नली। इंग्लिश में इसे पॉलन ट्यूब कहते हैं। ये पॉलन ट्यूब अब आगे की तरफ मतलब कलगी से अगले हिस्सों की तरफ अपनी नमू करती है। चलिए इसमें अगले पॉइंट में समझते हैं कि क्या बताया गया। ज़ेरा नली कलगी में दाखिल होकर मुसली बैजादान से गुजरकर बैजक में पहुंचती है। इसकी नमू में सिनर्जिड सेल से खारिज होने वाला केमिकल ज़ेरा नली की रहनुमाई करता है। इस पॉइंट्स को समझते हैं कि ये जो ज़ेरा नली तैयार हो गई या पॉलन ट्यूब तैयार हो गई, अब ये पॉलन ट्यूब आगे की तरफ पहुंचती है, आगे की तरफ अपनी नमू करती है और आगे की तरफ जो अगले हिस्से से गुजरती है उसको कहा जाता है मुसली, इंग्लिश में उसे कहते हैं स्टाइल। इससे गुजर कर आगे की तरफ मजीद ये पहुंचती है बैजादान में। बैजादान जिसे ओवरी कहा जाता है। ओवरी ये फूला हुआ हिस्सा बैजादान या ओवरी कहलाता है और ओवरी में मौजूद होते हैं ओव्यूल। ओव्यूल को उर्दू में कहते हैं बैजक। तो ये बैजक तक नली पहुंचती है और ये नली को आगे की तरफ जो रहनुमाई करता है वो रहनुमाई करता है सिनर्जिड सेल से खारिज होने वाला केमिकल। यहाँ पर सिनर्जिड सेल क्या है तो आपको याद होगा कि ये भी हमने पिछले हमारे वीडियो लेक्चर में समझ चुके थे कि पॉलन सैक में माइक्रोपाइल की जानिब तीन खलियात होते हैं, दरमियान में एग सेल होता है और उसके अतराफ में दो सिनर्जिड सेल होते हैं। तो इन सिनर्जिड सेल से कुछ केमिकल खारिज होते हैं जो ज़ेरा नली को अपनी जानिब रागिब करते हैं या उसे इधर आने के लिए रहनुमाई करते हैं। अगला पॉइंट है, इस तरह खोखली ज़ेरा नली गैर मुतहरिक दो नर ज़वाजों को लेकर जनीन थैली तक पहुंचती है। ये अमल सिफोनोगैमी कहलाता है। ये पॉइंट्स आप याद रखिए, ये एमसीक्यू में भी पूछा जा सकता है। एमसीक्यू में इस तरह के सवालात बनते हैं कि ये जो ज़ेरा नली है या पॉलन ट्यूब है जो बैजक तक पहुंच रही है और बैजक से पहुंचती है इस जनीन थैली या पॉलन सैक में, तो ये जो ज़ेरा नली है इसकी बनावट होती है हालो। हालो मतलब खोखली, एक नली की नुमा बनावट होती है और उसमें मौजूद होते हैं दो नर ज़वाजे, दो नर ज़वाजे जिसे मेल गैमेट कहते हैं। इन नर ज़वाजों के साथ साथ एक वेजिटेटिव सेल भी मौजूद होता है। अब ये आगे की तरफ जब ज़ेरा नली पहुंचकर माइक्रोपाइल की जानिब से इस बैज़क में दाखिल होती है तो इस अमल को, इसका मतलब ज़ेरा नली गैर मुतहरिक दो नरज़वाजों को लेकर जनीन थैली तक पहुंचती है। यहाँ तक जनीन थैली तक उसका पहुंचने का अमल, ख़ास तौर से दो गैर मुतहरिक नरज़वाजे, ऐसे नरज़वाजे जो अपने आप से खुद हरकत नहीं कर सकते, इसलिए ज़ेरा नली उनको यहाँ तक पहुँचाती है, इसलिए उन्हें गैर मुतहरिक कहते हैं। तो गैर मुतहरिक नर ज़वाजों को यहाँ तक पहुँचाने का अमल, इसे कहते हैं सिफोनोगैमी। आप याद रखिए इस्तिलाह, सिफेनोगैमी किसे कहा जाता है? तो दो गैर मुतहरिक नर ज़वाजों को ज़ेरा नली का जनीन थैली तक पहुंचाना, इस अमल को सिफोनोगैमी कहा जाता है। नेक्स्ट है, अगला समझना है हमें इसी तरह से ज़ेरा नली आम तौर पर बैज़क में माइक्रोपाइल की जानिब से दाखिल होती है। अब जब ज़ेरा नली पॉलन ट्यूब बैज़क में या बैज़क के करीब पहुंच जाए तो यहाँ पर पहुंचने के बाद उसको कुछ मुख्तलिफ रास्ते होते हैं वहाँ तक पहुंचने के जनीन थैली तक, जिनमें से सबसे कॉमन जो रास्ता है वो है माइक्रोपाइल की जानिब से। माइक्रोपाइल की जानिब मतलब आपको याद होगा कि ये जो ओव्यूल है इसकी जो निचली सतह है या निचला हिस्सा है इसे माइक्रोपाइल कहते हैं। माइक्रोपाइल मतलब ऐसा हिस्सा जहां पर दोनों जानिब के इंटेगुमेंट्स एक खुला हिस्सा रखते हैं या एक सुराखचा रखते हैं, उसे माइक्रोपाइल कहते हैं। और उसके अपोजिट वाला जो हिस्सा है उसे चलाजा कहा जाता है या कलाजा कहा जाता है। तो ये जो कलाजा वाला हिस्सा है ये उसके अपोजिट होता है। लेकिन अब यहाँ पर समझना है हमको कि ये पॉलन ट्यूब के लिए एक कॉमन रास्ता कौन सा है, तो वो कॉमन रास्ता होता है माइक्रोपाइल की जानिब से। माइक्रोपाइल की जानिब से जब ये दाखिल होती है तो इस अमल को पोरोगैमी कहा जाता है। इस अमल को पोरोगैमी कहते हैं। यहाँ पर पोरोगैमी मतलब ये जो गैमी है ये इसका मुराद है गैमेट का जुड़ना या गैमेट का मिलना। अब ये जो पॉलन ट्यूब है ये गैमेट को मिलाने के लिए ही वहाँ तक पहुँच रही है, इसलिए अगर ये इस सुराख के ज़रिए पहुँचे तो इसे कहा जाता है माइक्रोपाइल के ज़रिए अगर पहुँचे तो इसे कहते हैं पोरोगैमी। नेक्स्ट कंडीशन क्या रहेंगी कि कुछ अनवा में ज़ेरा नली बैज़क में कलाजा की जानिब से दाखिल होती है तो इस अमल को कलाजोगैमी कहते हैं।
देखिए यहाँ पर दूसरी डायग्राम में आपको नज़र आ रहा है कि ये जो पॉलन ट्यूब है, ये जो डार्क कलर में आपको नज़र आ रहा है कि ये जो पॉलन ट्यूब है ये माइक्रोपाइल की तरफ से नहीं, अगर पौधों की कुछ अनवा में ये कलाजा की जानिब से होकर नीचे की तरफ इस जनीन थैली या इस पॉलन सेक के निचले हिस्से तक पहुँचे, एग सेल तक पहुँचे, तो ऐसे अमल को या ऐसी हालत को कलाजोगैमी कहते हैं। ये दूसरी डायग्राम में आपको क्लियर हो जाएगा देखने के बाद। तीसरी कंडीशन है, अगर कुछ अनवा में ज़ेरा नली बैजक में बैरूनी गिलाफ की जानिब से दाखिल होती है तो इस अमल को मीजोगैमी कहते हैं। देखिए अब यहाँ पर इस डायग्राम में आप समझने की कोशिश कीजिए, ना माइक्रोपाइल की जानिब से दाखिल हुई पॉलन ट्यूब और ना ही कलाजा की जानिब से दाखिल हुई, तो फिर किधर से? इन दोनों गिलाफ मतलब इंटेगुमेंट्स की जानिब से, अगर ये दोनों जानिब से इंटेगुमेंट्स के अगर पॉलन ट्यूब दाखिल होती है, कुछ अनवा में इस तरह से भी हो सकता है, ये एक्सेप्शनल चीज़ें हैं कि इस तरह से भी अगर होता है कुछ अनवा में, तो ऐसी कंडीशन को मीजोगैमी कहते हैं। आखिरकार ज़ेरा नली जनीन थैली में दाखिल होती है, लेकिन इन तमाम का मकसद सिर्फ ये होता है कि ये जो पॉलन ट्यूब है या ज़ेरा नली है ये जनीन थैली में दाखिल हो जाए, चाहे किधर से भी आए, माइक्रोपाइल से, कलाजा से या फिर इन इंटेगुमेंट्स की तरफ से अगर दाखिल हो, लेकिन उसका मकसद होता है कि वो इस जनीन थैली के अंदर दाखिल हो जाए। नेक्स्ट, अगला समझना है अब इसके आगे कि ये जो पॉलन ट्यूब है ये जनीन थैली में किस तरह से दाखिल होती है। तो ज़ेरा नली के दाखिले से एक सिनर्जिड सेल हल होता है और रास्ता फराहम करता है। यहाँ पर आप इस डायग्राम में देखिए कि माइक्रोपाइल से ज़ेरा नली दाखिल हो गई, दाखिल होने के बाद में यहाँ पर जो एक सिनर्जिड सेल है, दो जानिब सिनर्जिड सेल है। अब इन दोनों जानिब के जो सिनर्जिड सेल है इनमें से किसी एक सिनर्जिड सेल डिसॉल्व हो जाता है और डिसॉल्व होने के बाद या हल हो जाने के बाद ये पोलन ट्यूब को अंदर की तरफ दाखिले के लिए रास्ता फराहम करता है।
रास्ता फराहम इसलिए करता है ताकि यहाँ से पॉलन ट्यूब में का जो मटेरियल है या जो गैमेट्स है, मेल गैमेट्स, ये अंदर की तरफ दाखिल हो जाएं। नेक्स्ट पॉइंट है, ज़ेरा नली सिनर्जिड सेल से खारिज शुदा आबी महलूल जज्ब करती है। अब यहाँ पर क्या होगा कि सिनर्जिड सेल डिसॉल्व हुआ, डिसॉल्व होने के बाद यहाँ पर इस सिनर्जिड सेल से एक लिक्विड खारिज हुआ जिसे आबी महलूल कहेंगे। ये आबी महलूल खारिज होकर और ये फटकर दो गैर मुतहरिक नर ज़वाजे खारिज करती है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर होगा क्या कि एक सिनर्जिड सेल जो है ये डिसॉल्व होकर रास्ता तो फराहम कर देगा, इसी के साथ साथ जो वेजिटेटिव सेल था जो आगे की तरफ था वो भी यहाँ पर डिसॉल्व हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर इस लिक्विड को, इस आबी महलूल को जज्ब कर लेंगी ये ज़ेरा नली, ये पॉलन ट्यूब उसे जज्ब कर लेंगी और जज्ब करने के बाद उसका अगला सिरा फूल कर फट जाएगा और फटने के बाद इसमें मौजूद दो गैर मुतहरिक नर ज़वाजे खारिज होंगे। मकसद क्या था कि यहाँ पर दो गैर मुतहरिक नर ज़वाजे खारिज होना है ज़ेरा नली के ज़रिए। उसके बाद अगली स्टेप में पहला नर ज़वाजा मादा ज़वाजे से जुड़ता है। ये पॉइंट आप याद रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पहला जो नर ज़वाजा खारिज हुआ वो जुड़ेगा मादा ज़वाजे से। मादा ज़वाजा मतलब एग सेल, एग सेल जो दरमियान में मौजूद है उससे जुड़ जाएगा और जुड़ने के बाद ये अमल पहली बारावरी कहलाता है। इसी को इंग्लिश में कहते हैं सिनगैमी। सिनगैमी मतलब पहली बारावरी का अमल। नेक्स्ट, जबकि दूसरा नर ज़वाजा सानवी कुतबी ख-, सानवी कुतबी मरकज़ से जुड़ता है, यह अमल दूसरी बारावरी कहलाता है। अब जो दूसरा जो नर ज़वाजा था वहीं पर जनीन थैली के दरमियान में दो दोनों कुतुब की जानिब से आए हुए मरकज़े मौजूद होते हैं, उन्हें सानवी कुतुबी मरकज़े कहते हैं। तो ये नर ज़वाजा उन सानवी कुतुबी मरकज़ों से जुड़ता है। जुड़ने के बाद यह अमल कहलाता है दूसरी बारावरी, सेकंड fertilization. अब यहाँ पर स्टूडेंट्स आपको याद होगा कि हमने शुरुआत में एक नाम पढ़े double fertilization. तो यहाँ पर क्या हुआ, दो बार fertilization का अमल हुआ, इसलिए इस अमल को जो बंद बीजा नबातात में होने वाला अमल है इसे double fertilization कहा जाता है। यहाँ पर आप ये भी ख़ास तौर से याद रखिए कि जो दूसरा अमल है या दूसरी बारावरी है, ये वेजिटेटिव किस्म की होती है। वेजिटेटिव किस्म की मतलब यहाँ पर जो है सिर्फ एक नर ज़वाजे का इस्तेमाल हो रहा है, दूसरा यहाँ पर मादा ज़वाजा नहीं होता बल्कि वेजिटेटिव सेल होता है, इसलिए इसे वेजिटेटिव fertilization कहा जाता है, ख़ास तौर से दूसरी बारावरी को। नतीजे में क्या होगा? तो नतीजे में ट्रिप्लॉइड दरून तख्म के इब्तिदाई खलियात, पहले सानवी मतलब डबल दोहरे कुतबी मरकज़ था ये, ये ट्वाइस एन था, अब उसके साथ एक नर ज़वाजा जुड़ गया तो ये हो गया ट्रिप्लॉइड, थ्री एन हो गया। तो ये थ्री एन ट्रिप्लॉइड दरून तख्म के इब्तिदाई खलियात तैयार होते हैं। इसे इंग्लिश में कहा जाता है primary endosperm nucleus. Primary endosperm nucleus P E N से जाहिर करते हैं इसे, जो आगे की नमू में तब्दील होता है दरून तख्म में। दरून तख्म ये इसे इंग्लिश में एंडोस्पर्म कहा जाता है और ये एक किस्म के ग़िज़ाइयत फराहम करने वाले खलियात होते हैं। ये ग़िज़ाइयत एम्ब्रियो को ग़िज़ाइयत फराहम करते हैं। नेक्स्ट है, एखेरे नर और मादा ज़वाजे के जुड़ने से दोहरा जुगता तैयार होता है। यहाँ पर बताया गया पहली बारावरी में, पहली जो बारावरी हुई, पहला fertilization हुआ जिसे हम सिनगैमी कहे, तो उनकी वजह से पहला नर ज़वाजा जो एखेरा था उसके साथ जुड़ा मादा ज़वाजा, ये भी एखेरा था मतलब सिंगल था, तो इन दोनों के जुड़ने की वजह से जो जुगता तैयार होगा मतलब जाइगोट जो तैयार होगा वो दोहरा होगा, इसका मतलब है ट्वाइस एन होगा, डिप्लॉइड जिसे कहेंगे। और ये जुगते से जनीन की नमो होती है। अगली जो स्टेप है उसकी क्या रहेंगी कि जनीन तैयार होगा, जनीन मतलब एम्ब्रियो तैयार होता है और एम्ब्रियो से नया जानदार वजूद में आता है। यहाँ पर नबातात में एम्ब्रियो से बीज बनता है और उससे नया पौधा तैयार हो सकता है। चलिए यही चीज़ जो अभी हमने समझे इसी को इस तरह समझने की कोशिश करते हैं कि जो पहला fertilization है इसमें क्या होता है कि एक मेल गैमेट जो एन हालात में होता है हैप्लॉइड प्लस किसके साथ जुड़ता है, फीमेल गैमेट के साथ। फीमेल गैमेट के साथ जुड़ने के बाद में ये भी हैप्लॉइड होता है, तो इनके जुड़ने से जो जाइगोट बनता है यह ट्वाइस एन होता है जिसे डिप्लॉइड कहते हैं, और जाइगोट तब्दील होता है एम्ब्रियो में। इस तरह ये जो अमल हुआ मेल गैमेट और फीमेल गैमेट के जुड़ने का, इसे सिनगैमी कहते हैं।
नेक्स्ट, दूसरा जो सेकंड मेल गैमेट होता है, दूसरा वाला जो मेल गैमेट होता है वो भी एन हालत में होता है, हैप्लॉइड। वो जुड़ता है सेकेंडरी न्यूक्लियस से, सानवी मरकज़े से या सानवी कुतबी मरकज़ा जिसे हमने कहे। लेकिन ख़ास तौर से ये जो है ये ट्वाइज एन हालत में होता है। सानवी ट्वाइज एन हालत में सेकेंडरी न्यूक्लियस जो है ये ट्वाइज एन हालत में होता है, पहले से ये डिप्लॉइड होता है। अब इस तरह से ये बन गई ट्रिप्लॉइड, ट्रिप्लॉइड कंडीशन हो गई है। अब इन ट्रिप्लॉइड कंडीशन जो तीन मरकज़े आपस में जुड़ चुके हैं इसे कहा जाता है दूसरी बारावरी। दूसरी बारावरी के नतीजे में तैयार होता है PEN, primary endosperm nucleus. ये प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस ये ऐसे मरकज़े होते हैं जिसके नतीजे में ट्रिप्लॉइड एंडोस्पर्म मुकम्मल तैयार होता है। और एंडोस्पर्म क्या है तो अभी हमने डिस्कस करें कि ये बीज में पाए जाने वाले ग़िज़ाइयत फराहम करने वाले खलियात होते हैं। एंडोस्पर्म की मौजूदगी भी ये बंद बीजा नबातात की अहम खसूसियात में से है। नेक्स्ट अगला है sgnificance ऑफ double fertilization, दोहरा अमल बारावरी की अहमियत। प्यारे बच्चों, ये तमाम जो fertilization हमने पढ़े, double fertilization किस तरह से होता है, इसी के अंदर एक चीज़ है दोहरा अमल बारावरी तो हमारे समझ में आ गया कि दो अलग अलग मुकामात पर fertilization हुआ, बारावरी हुई। एक और इस्तेलाह यहाँ पर इस्तेमाल होती है triple fusion. Triple fusion तिहरा मिलाप। तिहरा मिलाप आपको याद है कहाँ पर हुआ है? तो यहाँ पर आपको याद रखना होगा कि जो दूसरा नर ज़वाजा, अभी हमने समझे कि जब दूसरा नर ज़वाजा सानवी मरकज़ों से जुड़ता है तो वहाँ पर वो ट्रिप्लॉइड बन जाता है और इसलिए उसे triple fusion कहते हैं। आगे समझते हैं अब इन तमाम का फ़ायदा क्या है, इसकी अहमियत क्या है, double fertilization या दोहरा अमल बारावरी की अहमियत क्या है। पहला पॉइंट है दोहरा अमल बारावरी बंद बीजा नबातात की एक यूनिक खुसूसियात है। बिल्कुल यूनिक खुसूसियात माना जाता है क्योंकि ये दूसरे नबातात के ग्रुप में इस तरह की खुसूसियात नहीं पाई जाती। और यही वजह है कि ये जो तमाम नबातात है, बंद बीजा नबातात, आज पूरी दुनिया में हर तरफ अपने आप को बरकरार रखे हुए हैं, अपने आप को बचा कर रखे हुए हैं, क्योंकि इनके अंदर इस तरह की अहम और ख़ास खुसूसियात मौजूद है।
नेक्स्ट है, एखेरे नर और मादा ज़वाजे के जुड़ने से दोहरा जुगता तैयार होता है। यहाँ पर वही पॉइंट के जो पहला नर ज़वाजा या पहला मेल गैमिट है उसके जुड़ने से दोहरा जुगता ट्वाइजन जायगोट तैयार होता है। नतीजे में इससे क्या बनता है? जनीन एम्ब्रियो बनता है और इस एम्ब्रियो से नया पौधा वजूद में आता है। तो ये नया पौधा वजूद में लाने का एक बिल्कुल आसान तरीका माना जाता है। जबकि दूसरा नर ज़वाजा, ये एक अहम चीज़ कि जबकि जो दूसरा नर ज़वाजा है ये सानवी कुतबी मरकज़े से जुड़ता है और सानवी कुतबी मरकज़े से जुड़ने के बाद ये अमल दूसरी बारावरी कहलाता है। ये एक्स्ट्रा अमल होता है इन नबातात में double fertilization वाला। नतीजे में ट्रिप्लॉइड ट्रिप्लॉइड दरून तख्म तैयार होता है। ये ट्रिप्लॉइड दरून तख्म है क्या? आप ये बार बार लफ्ज़ आ रहा है कि ट्रिप्लॉइड दरून तख्म क्यों तैयार होता होगा। प्यारे बच्चों, हम इसकी एक मिसाल इस तरह ले सकते हैं कि जो पेरेंट्स होते हैं, जैसे अगर अपने बच्चे को बाहर भेजते हैं तो बाहर भेजते वक्त ख़ास तौर से उनके साथ में उनका टिफ़िन देते हैं। अगर कोई बच्चा स्कूल जाता है तो उसके साथ में उसका एक टिफ़िन होता है। और इसी के कंपेयर में अगर हम कोई दूसरे बच्चे की मिसाल लें जो स्कूल आया है लेकिन उसके पास कोई टिफ़िन नहीं है, तो कौन सा बच्चा अपने आप को खुशहाल महसूस करेगा? जिसके अंदर ज़्यादा एनर्जी रहेगी वो बच्चा जिसने टिफ़िन लाया, क्योंकि वो वक्त पर खाना खाएगा, उसको एनर्जी मिलेगी और उसकी नमू सही होंगी, वो पूरा वक्त खुशहाली से गुजारेगा। तो इसी तरह यहाँ पर पौधों में यही मिसाल के ज़रिए हम समझने की कोशिश कर सकते हैं कि ये जो दरून तख्म है ये जब तक बीज से नए पत्ते और जड़ें तैयार नहीं होती तब तक दरून तख्म बीज की नमू के लिए एक टिफ़िन का काम करता है। ये ग़िज़ाई खलियात के तौर पर इस्तेमाल होता है जो जनीन की नमू में ग़िज़ाइयत फ़राहम करता है और इन खलियात का काम ग़िज़ाइयत पहुंचाना होता है। तो उम्मीद करते हैं आपकी ये तमाम चीज़ें समझ में आ गई होंगी।